हेलो एवरिबन आज की वीडियो में हम ये येरिंग बनाएंगे इससे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये 40 नमबर का थ्रेड लिया है 0.5 mm का प्रोचे ठूप हैंगिंग के लिए 2 बीड लिये हैं फ्लावर पे लगाने के लिए बीड्स येरिंग खूप तू साइज के जम्परिंग लिये हैं आई पिन, हेड पिन, कटर्व, प्लायर, सीजर, फैबरिक ग्लू और स्टार्ज सबसे पहले एक रिंग बना लेंगे चेन मनाएंगे रिंग में ट्रिपल क्रोशे लेंगे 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 टू-टू istuish्टी्च complete करते हुए इसको यहां पर हम तो अब तक बनाएंगे फिलास्ट में जो टू इ 소개 है यह देखिए इनको हमने complete किया है जो क्रोशे लेंगे एक रिंग आश्ट में ट्रिपल क्रोशे से लेंगे त्री चेन लेंगे रिंग में सिलिपिष्टिच लेंगे ये देखे इस तरह से हमें पैटल्स बनानी है इस रिंग में हम और पैटल्स बना लेंगे ये देखे और पैटल लेंगे रिंग में सिलिपिष्टिच लेंगे त्रैट को कट करेंगे रिंग में से thread को इसको हम पीछे की side कर देंगे रिंग को अच्छे से side करके बंद कर लेना है यह देखे इस तरह से हमें flower बनाने है यहाँ पर मैंने six flower बनाए है यह देखे इस तरह से back side पर starch लगाएंगे यह देखे इस तरह से हमें starch लगा लेना है बाकी के flower पर भी हम इसी तरह से starch लगा लेंगे flower को shape देने के लिए सबसे पहले सभी petals को अच्छे से यह देखे इस तरह से हमें सीधा कर लेना है त्रोचे ठुकी back side से इस तरह से हमें यह देखे शेप देंगे एक्ष्टा thread को cut कर देंगे thread को हम यहाँ पर चिपका देंगे back side पर यह देखे इसी तरह से बाकी के flower भी तयार कर लेने हैं यह देखे तभी flower को shape दे दिया है head pin लेंगे इसके अंदर bead लगाएंगे head pin को flower के अंदर यह देखे इस तरह से लगा लेंगे head pin को हम यह देखे इस तरह से मोड लेंगे extra head pin को यहाँ से हम cut कर देंगे head pin को हम यह देखे इस तरह से round shape देंगे यह देखे इस तरह से bead लगा लेना है same इसी तरह से बाकी के flower पर भी हम beads लगा लेंगे यह देखे इस तरह से यह two beads हैं बड़े size के इसमें भी हमने इसी तरह से loop बना लिया है आई-pin लेंगे इसको मैंने एक को थोड़ा छोटा रखा है आई-pin को खोल लेंगे इसके अंदर यह bead लगाएंगे आई-pin को बन करेंगे इस side भी हमें loop बनाना है इस तरह से पहले हम आई-pin को मोड लेंगे यह देखे इस तरह से round shape देंगे सेम इसी तरह से दूसरी वाली आई-pin को भी हमें तैयार कर लेंगे यह देखे इस तरह से बना लेंगे यहाँ पर मैंने थोड़े बड़े size का जंपरिंग लिया है इसको हमें खोल लेना है इसके अंदर यह देखे इस तरह से 3 flower लगाएंगे आई-pin लगाएंगे यह देखे दोनों आई-pin इसमें लगा लेंगे फिर से हम 3 flower लगाएंगे जंपरिंग को बन कर देंगे यह देखे इस तरह से 2 जंपरिंग लेंगे जहां पर हमने अभी जंपरिंग बन किया है यह देखे थ्री फ्लावर इस साइड रखेंगे बीच में हम जंपरिंग को लगा लेंगे इस जंपरिंग में फूक अटैज करेंगे यह देखे इस तरह से बना लेना है यह देखे हमारे यह रिंग कंप्लीट है दो कि यह देखे देखेंगे जब देखेंगे झाल झाल